Hello everyone, this is Rajkamal. Last session में मैं आप लोग को यहाँ तक छोड़ा था। अब हमारे टॉपिक स्टार्ट होते हैं आफ्टर क्लासिफिकेशन। अगर हमने कन्वर्टर के बारे में डिस्कस किया था, उसके बाद हमारा इसका क्लासिफिकेशन होगा। क्लासिफिकेशन के दौरान पहला ही टॉपिक है कौन सा? पहला टॉपिक है, जैसे कि आपको पहला टॉपिक है single phase fully controlled half wave converter. समझिए, सिंगल फेज थ्री फेज में नहीं जाना, सिंगल फेज की बात कर रहा है, ठीक है। फुल्ली कंट्रोल, फुल्ली कंट्रोल हमने देखा था, अनकंट्रोल और fully control. Okay, half wave converter मतलब हाफ वेव की अभी चर्चा कर रहे हैं, फुल वेव की बात नहीं कर रहा, हाफ वेव। यानी मैंने जो डिस्कशन किया था कि सिंगल कन्वर्टर में सिंगल फेज और थ्री फेज, सिंगल फेज को पढ़ना है। सिंगल फेज में भी हाफ वेव कन्वर्टर में अनकंट्रोल्ड, अनकंट्रोल्ड आपको पता है डायोड के इस्तेमाल से बनाते हैं, तो डायोड के इस्तेमाल से बोल रहा है मत पढ़िए ये सब, तो आप analogue, analogue circuit, basic electronics वगैरह में पहले पढ़ चुके हो। तो बोल रहा है डायोड वायोड का मत पढ़ा करिए, आप तो पढ़िए, आप कंट्रोल रेक्टिफायर यानी थायरिस्टर के इस्तेमाल से जो भी चीज बन रहा है, so control, fully control thyristor के इस्तेमाल से पड़ेगा। Single phase fully controlled half wave converter हो गया ना। एक बार आरएल लोड से पूछ रहा है, दूसरा बोल रहा है RL load with free wheel diode और आरएल, आर का और इंडक्टर का। सो इस तरीके से आपको जो जो भी क्वेश्चन दिए होंगे हम उसको बढ़िया से करेंगे। आइए सर, सबसे पहले बोल रहा है single phase fully controlled half wave converter. Half wave और फुल वेव का मतलब क्या होता है? देखिए, अगर आपने फुल वेव दिया है, फुल वेव दिया है और आउटपुट में आपको सिर्फ हाफ मिल रहा हो, हाफ वेव मिल रहा हो, हाफ वेव आप ले रहे हो, तो हाफ वेव कन्वर्टर है। क्या कर रहा है सर? हाफ वेव कन्वर्टर है, मतलब कि पॉजिटिव मिल रहा है, नेगेटिव आप काट रहे हो, नेगेटिव काट रहे हो, सो पॉजिटिव यह जो मिल रहा है दैट इज हाफ वेव। अगर आप क्या होता है कि फुल वेव देते हो, अगर आप फुल वेव देते हो और कन्वर्टर का इस्तेमाल करते हो और फुल में ले लेते हो, फुल में ले लेते हो, सारे वेव आपको ले रहे हो, नेगेटिव को भी पॉजिटिव करा रहे हो, that is full wave converter. Okay, तो हाफ वेव को भी फुल्ली कंट्रोल किया जा सकता है थायरिस्टर की मदद से और फुल वेव को भी फुल्ली कंट्रोल किया जा सकता है थायरिस्टर की मदद से। तो ध्यान रखना, अभी जितना भी पढ़ रहे हैं वो तो सिंगल फेज का तो है ये, fully controlled half wave converter. अभी क्या है, half wave converter that is fully controlled, इसका मतलब इसमें यूज किसका करेंगे सर? थायरिस्टर का। पहले भी बताया था थायरिस्टर कंट्रोलिंग डिवाइस है, जबकि डायोड एक कंट्रोलिंग डिवाइस नहीं है। चलिए आइए सर चर्चा कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं। तो पहले इसके बनाएंगे हम क्या, सर्किट। कौन सा लोड के साथ सर? पहले resistive load with R load, यहां लिख देता हूं with R load, resistive load. Okay, resistive load की चर्चा होगी सर।
आर एल दिया, आर एल मतलब लोड है रेजिस्टेंस का, ठीक है। सर्किट सीधा बनना चाहिए क्योंकि बनाएंगे तो अपन स्टडी करेंगे तो बढ़िया से करेंगे। ओके, ऑब्वियसली इसको फायर करना पड़ेगा थ्रू गेट, ऑब्वियसली इसको फायर करना पड़ेगा थ्रू गेट सिग्नल। फायर के बिना तो ये कंडक्ट ही नहीं करेगा। एकदम बारीकी से समझिएगा। यहाँ पे इनपुट क्या होगा sir, V M sine omega T, आपने इसको क्या दिया है, इनपुट दिया है। ओके, तो करस्पॉन्डिंग आपको आई आउटपुट मिलेगा। जब आप इसको फायर करोगे, गेट करंट इसमें दे दोगे जी, आपको गेट पल्स दोगे तो ऑब्वियसली फायर होगा तो ये कंडक्शन मोड में मिलेगा। और यहाँ पे आपको कैसा वोल्टेज मिलेगा जी, आउटपुट वोल्टेज। क्या मिलेगा जी, आउटपुट वोल्टेज। जब तक आपने इनपुट तो दिया हुआ है, गेट से फायर नहीं करेंगे तो कंडक्ट होगा क्या, बिल्कुल नहीं होगा। सर आपने इनपुट तो दिया है, अगर गेट को फायर नहीं करते हो, आपने एस सी आर थायरिस्टर के अंदर देख रखा है, सो गेट को फायर नहीं किया जाए तो ये कंडक्ट करेगा ही नहीं। सो कहीं ना कहीं कंट्रोल मेरे हाथ में है कि इसको हम, आ, फायर ना होने दें। सो अब आइए एक एक चीजों की चर्चा करूं, मैं एक एक चीजों की चर्चा करूं तो हमने दिया है क्या, V M sine omega T input दिया, इसको अभी फायर नहीं किया है तो आपका जो इनपुट वोल्टेज होगा, अब यहाँ पे कर्व को देखना बहुत जरूरी है, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट तो हो जाता है कर्व। तो हम इसको छोटा करेंगे और बहुत सारे चीजों की चर्चा करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा छोटा करता हूँ क्योंकि छोटा नहीं करूंगा ना, आप लोग को तो देख रखे हो, बाकी अभी हम समझेंगे, अभी इतना तो समझ गए। अब ओके, अब एक चीज और देखना सर, थायरिस्टर के अक्रॉस अगर कोई वोल्टेज कई बार वर्ड जोड़ दे तो उसको मैं वर्ड यूज करता हूं वीटी। क्या यूज करता हूं, वीटी, जहां पे वीटी क्या है, VT voltage across thyristor, voltage across thyristor. Okay, RL क्या है जी, लोड रेजिस्टेंस, लोड रेजिस्टेंस हमने लगा रखा। आई नॉट क्या है जी, आउटपुट वोल्टेज है सर, क्या है जी, output voltage. Sir V naught क्या है, सॉरी आउटपुट करंट होगा, यहाँ आउटपुट करंट है सर। आउटपुट क्या है ये, वोल्टेज। आउटपुट क्या होगा जी, वोल्टेज होगा। और वीएस क्या है जी, इनपुट साइनो वोल्टेज है सर। ये यहाँ पे वी एस है, वी एस सोर्स वोल्टेज ही तो है, V M sine omega T, source voltage ही तो है V M sine omega T, clear है ना। सो, और इस तरीके से यहाँ से फायर होगा और सर्किट कंडक्ट करेगा, ठीक है। इतना वर्ड को हम जान रहे हैं। सर वी आउटपुट वोल्टेज कोई कहेगा कि क्या होगा सर, आउटपुट वोल्टेज कोई कहेगा कि क्या होगा, तो कहेंगे इधर से जाने वाला जो भी आउटपुट करंट होगा उसको रेजिस्टेंस से गुना कर दीजिए तो वही आपका आउटपुट वोल्टेज होगा। तो इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसमें भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसको कहीं साइड लगा देते हैं, है ना, इसको कहीं साइड लगा देते हैं, इसी में घुसा देता हूँ, ये लो, चलिए इसी में घुसा देता हूँ ताकि पता रहे, है ना। सर इतना स्पेस क्यों छोड़ रखा है सर, इतना स्पेस तो हमने वेव बनाएंगे, अभी वेव काफी अपने को सीखना पड़ेगा, वेव के बारे में जानकारी चाहिए। आइए अब पेज लाइनिंग को ना काफी छोटा लेना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारा चीज है जिसको आपको सीखना पड़ेगा। सर सारा कर्व इतने में बन जाएगा क्या? सर मुझे तो लगता है पेज छोटा पड़ जाएगा, मुझे लगता है पेज छोटा पड़ जाएगा, तो पेज को मुझे बड़ा बनाना पड़ेगा। सर पेज को मुझे क्या करना पड़ेगा, बड़ा बनाना पड़ेगा। सो इनपुट वोल्टेज एक फिलहाल मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। अगर मैं कहूँ कि इनपुट वोल्टेज की बात करूँ, इनपुट वोल्टेज आपने कैसा दिया, ये कर्व टेढ़ा बन गया एकदम। मेरी कोशिश होती है कि एकदम परफेक्शन ज़्यादा हो। इनपुट वोल्टेज सर आपने कैसा दिया है? सर हमने तो साइनोसॉइडल दिया है। कैसा दिया है? साइनोसॉइडल। ओके, तो वी एस है और इसके बारे में मैं चर्चा कर लेता हूँ। ये इस वेव का मैक्सिमम वोल्टेज है, ये इसका पाई होगा क्योंकि वहाँ पे हर चीज़ डील भी नहीं कर पाऊंगा एक पेज पे। ओके, ये टू पाई है, ये जीरो है, <clears throat> ये इसका मैक्सिमम वोल्टेज है। ये इनपुट का बता रहा हूँ हर एक चीज़, है ना। ये इसका टू पाई टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड कितना है इनपुट वोल्टेज का, टू पाई है, है ना, साइनोसॉइडल है। ये पॉजिटिव कर्व है तो ये नेगेटिव है। ये इनपुट वोल्टेज की बात कर रहा हूँ, किसका सर, इनपुट वोल्टेज। और ये कर्व किसको रिप्रेजेंट कर रहा है सर, ये कर्व किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वीएम साइन ओमेगा टी को। ये कर्व किसको रिप्रेजेंट कर रहा है जी, वीएम साइन ओमेगा टी को। किसको sir, VM sine omega T को। ये इनपुट वोल्टेज कहां पे अप्लाई हो रहा होगा, यहां।
अब सर देखिए थायरिस्टर का कमाल देखिए, जब तक फायर नहीं करेंगे तब तक ये कंडक्ट करेगा नहीं। थायरिस्टर का कमाल देखिए कि जब तक अपन फायर नहीं करेंगे तब तक ये कंडक्ट करेगा नहीं। अब ऐसे कंडीशन में क्या होगा मामला, ध्यान से समझिए सर। ऐसे कंडीशन में काफी मामला है अपने पास, क्या कि अगर चाहूं तो मैं, हो सकता है कि आपने जब अप्लाई किया वोल्टेज, कुछ देर बाद मैं फायर करूं, कुछ देर बाद फायर करूं, इस कंडीशन पे फायर करूं, तो जहां हम फायर करेंगे वहां से आउटपुट ये देने लगेगा, जहां मैं फायर करूंगा वहां से आउटपुट देने लगेगा। लेकिन सिर्फ और सिर्फ किस कंडीशन में, फॉरवर्ड बायस में। फिर सिर्फ और सिर्फ किस कंडीशन में सर, फॉरवर्ड बायस में। सर ये क्या बता रहे हो फॉरवर्ड, क्योंकि मैं जानता हूं थायरिस्टर हमेशा फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही काम करता है, रिवर्स डायरेक्शन में थायरिस्टर तो काम ही नहीं करता। तो सिर्फ और सिर्फ जब भी थायरिस्टर को कंडक्ट करवाना होगा तो उसके लिए हमेशा डायरेक्शन क्या होना चाहिए, पॉजिटिव। सो पॉजिटिव साइकिल में तो कंडक्ट कर लेगा, नेगेटिव साइकिल में थायरिस्टर काम नहीं करता। तो कुछ कुछ वर्ड यहाँ स्पेस बचा है तो इसके बारे में लिख देंगे। As we know, as we know thyristor always work in forward bias, forward biased, forward biased, and it will conduct, and it will conduct, and it will conduct, या कब तभी कंडक्ट करेगा, and it will conduct when, and it will conduct when gate signal, gate signal fire या ट्रिगरिंग। जब आप गेट सिग्नल ट्रिग करोगे तभी तो ये कंडक्ट करेगा, अदरवाइज थोड़ी ना कंडक्ट करेगा, अदरवाइज तो कभी कंडक्ट ही नहीं करेगा, ठीक है ना। तो ये चर्चा है जो थोड़ा स्पेस था इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लिया। अब कर्व ही इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, उस कर्व को सीखना है सर। आइए उस कर्व को सीखना है। हम्म, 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 कर्व को अच्छे से लेंगे, कर्व को बहुत अच्छे से लेना बहुत जरूरी है। आइए जी, कर्व को समझना बहुत ज़रूरी है, कर्व बहुत इम्पोर्टेंट है। क्यों फोर्स कर रहा हूँ कर्व के बारे में, क्यों फोर्स कर रहा हूँ कर्व के बारे में, समझने की बात है। समझिएगा, एकदम बारीकी से समझना है अपने को। एक एक पहलू को मैं सिखा के रहूंगा। आइए सर, एक मैं दूंगा इनपुट वोल्टेज के लिए कर्व, दूसरा हमारा आउटपुट वोल्टेज, तीसरा आउटपुट आउटपुट करंट एंड चौथा थायरिस्टर के क्रॉस वोल्टेज क्या देगा। हर एक कर्व को सीखना बहुत जरूरी है। और इवन लास्ट में ये भी बताऊंगा अगर ये कंट्रोल्ड है तो अनकंट्रोल्ड क्या हो। ओके, सो क्या है उनके चर्चा भी होंगी। आइए सर, आइए, मैंने अभी आपसे बोला कि सर हम जो इनपुट वोल्टेज ले रहे हैं वो साइनोसोइडल ऑब्वियसली अप्लाई होगा थायरिस्टर के क्रॉस। ओके, सो आपने इनपुट जो दिया है voltage that is sinusoidal. Okay, ये क्या दिया आपने, साइनोसोइडल आपने दिया है साइनोसोइडल। ओके, चलिए टाइम के रिस्पेक्ट में इसका मतलब पहला वाला जो कर्व है that is VS input voltage, यानी बात करूं मैं यहां से वीएस बराबर VM sine omega T, VM sine omega T, ये क्या है जी, इसका वीएम है, ये इसका क्या है जी, वीएम है। ओके, अब कई चीजें और है सर, ये तो तभी कंडक्ट करेगा ना जब अपन क्या करेंगे, फायरिंग करेंगे। अपन क्या करेंगे, गेट के थ्रू फायरिंग करेंगे। सो अगर थायरिस्टर के क्रॉस कंडक्ट करवाने हैं, अगर थायरिस्टर के क्रॉस कंडक्ट करवाने हैं तो इससे क्या कराना पड़ेगा, फायर। फायर किस तरीके से जी, आइए सर, फायर किस तरीके से सर, अगर फायरिंग की बात करें, मान लो आपने इसको चाहा इस कंडीशन में फायर करने के लिए, है ना, आपने मान लो एक पल्स यहां पे दिया, एक पल्स दिया ताकि ये फायर कर पाए, है ना, एक पल्स दिया। फिर अब पॉजिटिव डायरेक्शन में करना, एक बार पल्स आपने दे दिया तो ये तो कंडक्ट करेगा, ये कंडक्ट करेगा। पल्स का थोड़ा विड्थ भी होता है क्योंकि टाइम जो होता है, फायर किया तो ऐसा नहीं कि किया और हटा लिया, कुछ ड्यूरेशन आपको देना पड़ेगा। इसलिए बोला था फायरिंग टाइम आपको चाहिए कुछ नहीं तो कि ऐसा नहीं कि फायर कर दिए तो हो सकता है नहीं भी कंडक्ट करे, फायर करने के बाद कुछ देर तक आपको गेट करंट देना पड़ेगा, उसके बाद आप रिमूव कर सकते हैं तो वो कंडक्ट करता ही रहेगा। ओके, सो आपने ये पल्स दिया यहाँ पे, मान लो ये एंगल कितना है सर, अल्फा एंगल से, तो ये अल्फा आप पे डिपेंड करता है कब आप फायर करना चाहते हो, इस टाइम या और लेट या और लेट, ये आपके हाथ में कंट्रोल होते हैं। ओके, सो जितना हमने यहां से डिले किया, फिर फायर अगर करना चाहूंगा तो अपने मर्जी पे है, इस टाइम हमने फायर किया, अगेन हमने फायरिंग किया, क्योंकि एक बार जब नेगेटिव हाफ जाएगा, जब थायरिस्टर के क्रॉस नेगेटिव हाफ जाएगा तो थायरिस्टर नेचुरल कम्यूटेशन हो जाता है, मतलब खुद ही ऑफ हो जाता है। फिर अगर ऑन करना है तो सर आपको फायर करना पड़ेगा, इसीलिए पल्सेटिंग आप क्या देते हो, ट्रिगरिंग देते हो, किसके थ्रू, गेट के थ्रू, ताकि वो कंडक्ट करे। तो आई होप ये भी मामला आपको क्लियर है कि अल्फा का मान क्या है। अल्फा आप अपने डिग्री, अपने अपने अकॉर्डिंग फायरिंग एंगल रखते हो कि कब आपको कंडक्ट करवाने हैं। ओके, नो अब कहोगे सर ये तो मामला ठीक है, थोड़ा सा इस कर्व को अगर ऊपर उठा लेना तो ये होगा कि और भी कर्व आएंगे तो वो आ जाएंगे, वरना रह जाएंगे ये लोग। एक और कर्व ले लूंगा, इससे क्या होगा, हम सारे कर्व की स्टडी कर लेंगे आप। आइए जी, ओके ना, जब ये पल्स आपने दे दिया, अल्फा एंगल से आपने क्या किया सर, फायर कर दिया एक बार, तो ऐसे कंडीशन में ये आप कह सकते हो कि थायरिस्टर जो है इसके करस्पॉन्डिंग एसी के इतना दूर तो नहीं आपने फायर किया, गेट से फायर नहीं किया, इतना दूर कंडक्ट नहीं करेगा। यानी आपको मैं एक टाइम से मैं रियलाइज कराता हूं, आपने इनपुट वोल्टेज मान लो 10 बजे आपने अप्लाई किया, कितने बजे, 10 बजे, टाइम से रियलाइज कराता हूं यहाँ पे पहले, तो 10 बजे आपने किया, तो अगर इसको फायर ही नहीं किया तो ये आपका इनपुट तो भले ही साइनोसॉइडल है, लेकिन क्या यहां से करंट जाएगा, नहीं। लेकिन आपने कब किया फायर, दस बज के जीरो वन सेकेंड में आपने फायर किया, ओके, दस बज के वन सेकेंड में आपने फायर किया, इसका मतलब एक सेकेंड बाद डिले हो गया ना सिस्टम, एक सेकेंड के बाद आपने गेट से फायर किया तब ये कंडक्ट किया। मामला वही है, मामला वही है कुछ हद तक। यहाँ पे चूंकि वेव एंगल के साथ चल रहा है तो हम कह रहे हैं इतना एंगल के बाद हमने फायर किया तो थायरिस्टर कंडक्ट करेगा और ये आउटपुट देगा। क्या देगा जी, आउटपुट देगा। सर कैसा आउटपुट देगा, यानी आपको आउटपुट मिलेगा जी। कैसा आउटपुट, ये देखिए ग्रीन चीजें आपको मिलेंगी, यानी यहां तक कोई आउटपुट वोल्टेज नहीं। अगर मैं इस कर्व की बात करूं ये आउटपुट वोल्टेज की बात करूं, इस कर्व की बात करूं, आपने गेट करंट दिया है, क्या दिया है जी, गेट करंट अप्लाई किया, फायर किया, ठीक है। तो आपको आउटपुट वोल्टेज जो मिलेगा वो कहां से मिलना शुरू हो जाएगा सर, वो कहां से मिलना शुरू हो जाएगा, तो मैं कहूंगा इसके कॉरस्पॉन्डिंग जब फायर आपने किया ये कंडक्शन शुरू कर देगा। इसका मतलब है आपको अगर आउटपुट वोल्टेज चाहिए तो जब आपने फायर किया, और कहां तक मिलेगा सर इसको, एकदम ये कॉन्सेप्ट बस कर सर, वेव बनाना सीख जाओ ना, मामला ही क्लियर हो जाएगा आपका। वेव बनाना आप सीख जाओ अच्छे से, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। मतलब जब तक पॉजिटिव है, जब तक वेव पॉजिटिव है, आपका थायरिस्टर से आप करंट पास करेगा और वोल्टेज बाईपास करेगा। सो अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे, तो सर आपको आउटपुट जे, जैसे आपने दिया, अब तो शॉर्ट हो गया, जैसे आपने फायर किया, जैसे आपने फायर किया तो ये कैसा बिहेव करेगा, as a switch, short circuit switch, और ये कंडक्ट करेगा। मतलब जितना वोल्टेज यहाँ है बाकी सब अपीयर होने लगा। जब तक ये ऑफ था, जितना वोल्टेज था यहाँ कुछ भी नहीं था, क्योंकि करंट यहाँ से गुजर ही नहीं रहा था। लेकिन जैसे आपने इसको फायर किया, ये कैसा बिहेव कर रहा है, as a short circuit switch जैसा बिहेव कर रहा है, तब टोटल वोल्टेज जो ये है वही वोल्टेज यहाँ अपीयर हो जाएगा और यहाँ का ड्रॉप खत्म, कुछ भी नहीं। सो वही मामला है कि अब बाकी वोल्टेज जो बचा है, जो बाकी वोल्टेज है वो यहाँ पे आपको मिलेगा, वो यहाँ पे मिलेगा। तो मैं एकदम एकदम इसी टाइप का शेप बनाने की कोशिश करूंगा ताकि कंफ्यूजन ना रहे। यहां से ऐसे गया, इतना दूर नहीं हुआ तो इतना दूर तो अब कंडक्ट करेगा सर, इतना दूर कंडक्ट करेगा और इस फॉर्म में करेगा, इतना दूर कंडक्ट करेगा और इस फॉर्म में करेगा सर। ओके, इतना दूर कंडक्ट करेगा और जैसे ये दे रहा है वैसे ही आउटपुट में मिलेगा। लेकिन क्या ये नेगेटिव हाफ में काम करता है सर? बिल्कुल नहीं करता सर। आपको पता है नेगेटिव हाफ में काम करता है सर? नहीं। तो यहां तक ये काम नहीं करेगा सर, यहां तक अब नेगेटिव हाफ में थायरिस्टर रिवर्स बायस में काम ही नहीं करता, मतलब रिवर्स बायस में काम नहीं करता। तो रिवर्स बायस जब इधर से करंट जाएगा तो करंट ये जाने ही नहीं देगा, तो यहाँ पे करंट ही नहीं जाएगा तो वोल्टेज का आएगा, कोई वोल्टेज नहीं, सो वोल्टेज नहीं मिलेगा। क्या होगा जी, वोल्टेज आपको नहीं मिलेगा। क्लियर? तो रिवर्स बायस में इस तरीके से आपको वोल्टेज नहीं मिल रहा। फिर आप कब फायर कर रहे हैं सर? इतने डिग्री पे फायर कर रहा हूं, तो इतने डिग्री पे क्या ये वोल्टेज आपको आ, मिलेगा? नहीं, जब तक आपने फायर नहीं किया आपको नहीं मिलेगा सर, जब तक आपने फायर नहीं किया आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो कब मिलेगा? ये फायर करने के बाद। ये फायर करने के बाद फिर कैसा मिलेगा? जहां से आपने फायर किया वहां से आपको मिलने लगेगा, है ना, जहां से आपने फायर किया वहां से आपको मिलने लगेगा। कहां तक मिलेगा सर? ये तो यहां तक मिलेगा।
ये तो यहां तक मिलेगा। ओके, सो ये आपका आउटपुट कर्व हो गया। ये आपका क्या हो गया सर, आउटपुट वोल्टेज हो गया। ये तो आपके आउटपुट वोल्टेज हो गए। इतना दूर आपको मिला, अल्फा एंगल तक नहीं मिला, फिर यहां इतना एंगल। एक एक कर्व को इतना आसानी से क्यों बताता हूं, क्योंकि फर्स्ट कर्व ड्रॉ कर रहा हूं और इस कर्व को आप बारीकी से सीखेंगे, पहले कर्व को आप बारीकी से सीखेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर कोई बोले कि यहां से यहां तक कितना सर ये पाई, यहां से यहां कितना सर ये टू पाई है ना, यहां से यहां कितना अल्फा है ना, तो ये क्या बचा सर, आ, पाई माइनस अल्फा, इतना दूरी कितना बचा सर, ये कितना दूर कंडक्ट कर रहा है, कंडक्ट पाई माइनस अल्फा, कितना दूर कंडक्ट कर रहा है सर, पाई माइनस अल्फा। यहां से यहां की दूरी कितनी है सर, अल्फा, और अल्फा को क्या बोलेंगे सर, फायरिंग एंगल। हियर यहां पे लिख देता हूं, here alpha is firing angle, angle. Alpha क्या है जी, एक फायरिंग एंगल है, जब आप फायर करोगे तभी कंडक्ट करेगा। दूसरी बात सर, अब बात करिए ना करंट की। ऑब्वियसली जब करंट तो तभी है जब पास किया तभी तो वोल्टेज आया, इसका मतलब करंट का भी कर्व आसानी से बना जा सकता है। जब फायर नहीं किया तो कोई करंट नहीं गुजरेगा, जब आपने फायर नहीं किया तो कोई करंट नहीं। अब करंट का कर्व छोटा बन जाएगा तो मैं इसको उठा लेता हूं यहां से, करंट का कर्व छोटा बन जाएगा इसीलिए इसको हटा लेता हूं। ऊपर इसको अगर पटक दूं तो शायद मामला बन जाएगा सही, इसको पटक देता हूं यहाँ, है ना, ये पाई माइनस अल्फा बचेगा ना जी, इतना दूर क्या पाई माइनस अल्फा ही तो है, ठीक है ना। चलिए अब करंट का कर्व एकदम शानदार तरीके से, अब दूसरा कलर ले लेता हूं सर। करंट भी यहां तक तो कुछ भी नहीं देगा, करंट भी यहां तक तो कुछ भी नहीं देगा, नो, यहां के बाद आपको करंट मिलेगा इस पॉइंट तक, करंट का मैग्नीट्यूड कम ही होगा पर मिलेगा। करंट का मैग्नीट्यूड चाहे कम, चलो छोटा बनाते हो स्पेस भी कम है, कम ही मिलेगा पर मिलेगा तो जरूर, है ना। करंट गया तभी ना रेजिस्टेंस के साथ वोल्टेज बनेगा। सो मैं इसका कर्व को छोटा ही बना दूं तो और बढ़िया है, ताकि स्पेस भी कम है। यहाँ से चला होगा लेकिन चलने तो दिया नहीं होगा, इसके लिए इसका कर्व ऐसे बनाएंगे, ठीक है ना। करंट का कर्व कैसे बनाएंगे, ऐसे।
करंट का कर्व हमने ऐसे बनाया। अगर वैल्यू रखे तो ये भी पाई, ओके, यहाँ से यहाँ ये अल्फा कंडक्ट किया है सर, बिल्कुल किया है। इतने दूर आपका करंट जा रहा है, इतने दूर करंट गया है। नौ अगर सर मैक्सिमम वैल्यू को भी लिखना पड़े तो ये करंट का वेव का मैक्सिमम वैल्यू होगा, ये करंट का मैक्सिमम करंट है, ओके, ये वोल्टेज का मैक्सिमम वोल्टेज, जैसे ये वीएम है, ये तो टोटल वोल्टेज आउटपुट का है, बट यहाँ से यहाँ बात करें तो क्या है सर, मैक्सिमम वोल्टेज है, है ना, ये इसका मैक्सिमम है, ये इसका वीएम है, ये इसका मैक्सिमम वोल्टेज है आउटपुट का। जो मैक्सिमम यहाँ मिला होगा वोल्टेज वही मिलेगा, क्योंकि रईस आपका थायरिस्टर के क्रॉस तो कोई ड्रॉप हुआ नहीं है। ओके, नाउ सर यहाँ कुछ मिलेगा क्या? सर यहाँ पे नेगेटिव हाफ में वोल्टेज नहीं मिला तो करंट कहाँ से मिलेगा? नहीं मिलेगा सर, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। कहाँ तक नहीं मिलेगा सर? नेगेटिव हाफ में तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, थायरिस्टर काम ही नहीं करता, नेगेटिव हाफ में करंट तो जाएगा ही नहीं। यहाँ से यहाँ तक तो आप भूल ही जाओ कि आपको कुछ मिलने वाला, यहाँ तक करंट का कुछ भी नहीं मिलेगा, इस नेगेटिव हाफ में तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला ना सर, तो नहीं मिलेगा। लेकिन फिर भी यहाँ भी नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि जब ये वोल्टेज आपने अप्लाई किया तो इसको फायर ही नहीं किया, फिर अल्फा एंगल के बाद कुछ डिले के बाद फायर करते हो तो फिर आप यहाँ भी थोड़ी दूरी भूल जाओ और इसके साथ फिर चलो, करंट जैसे आगे बढ़ेगा ये लो करंट यहाँ फिर मिला, तब आपको वोल्टेज मिल रहा है। इसका कलर चेंज कर देता हूँ, टू पाई, ये पाई, बोलिए टाइम के रिस्पेक्ट में क्लियर है। ये कर्व भी बन गया आपको। तो हमारा क्या हुआ, आउटपुट वोल्टेज वीएस का कर्व है, है ना, वीएस का कर्व है, उसके बाद गेट फायरिंग का कर्व है, आउटपुट वोल्टेज मिला, आउटपुट करंट मिला। नाउ थायरिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज क्या है सर, अब एक बार वो भी पता चल जाए वोल्टेज अक्रॉस थायरिस्टर क्या है, ये मामला भी पता करना बहुत जरूरी है। एक बार इसकी जानकारी ले लेते हैं। आइए, जब आपने इसको फायर नहीं किया, गेट के थ्रू आपने जब फायर नहीं किया है तो यहाँ तो कोई करंट गया नहीं, करंट लूप तो कंप्लीट हुआ नहीं। अगर ये लूप कंप्लीट नहीं हुआ है सर, तो ये बताइए जो भी वोल्टेज है ये लूप कंप्लीट ही नहीं हुआ, इसको मतलब ये ओपन कर रखा है, तो यहाँ का ओपन सर्किट वोल्टेज इज क्या, थायरिस्टर वोल्टेज। ध्यान से समझिए, इसका open circuit voltage is a thyristor voltage ना, ध्यान से समझिए। ये वायर तो कनेक्ट है, ठीक है, लेकिन सर यहाँ की अगर बात करूं, एक सेकंड, एसी इतना कूलिंग कर देता है ना, चलिए अब मैं बात करूं सर, यहां इसके अक्रॉस तो वोल्टेज आपका क्या हुआ, ये कंडक्ट ही नहीं करने देता, जब तक आप गेट फायर नहीं किया उतना देर कंडक्ट नहीं करने दिया, तो कंडक्ट नहीं करने दिया तो सर एक सेकंड के लिए सोचो, कंडक्ट नहीं करने दिया तो ये तो ओपन सर्किट हो गया, ये तो कैसा हो गया सर, ओपन सर्किट हो गया। तो यहाँ का वोल्टेज क्या होगा, जितना देर कंडक्ट नहीं किया, मान लो यहाँ के बाद फायर किया तो उतना वोल्टेज इसके क्रॉस अपीयर होगा कि नहीं। दूसरी बात ये तो हुआ, दूसरा नेगेटिव में जब ये नहीं जाने देता तब भी ये ओपन सर्किट जैसा काम करता है ना, तब भी इसके क्रॉस सारा वोल्टेज वही रहेगा कि नहीं। तो ये एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसका ख्याल रहे आपको, ठीक है ना। चलिए तो ये फिर से कन आ गया, देखिए यही तो कमाल है डिजिटल का, ताकि हर चीज को समझ सकते हैं अच्छे से। That's why, that's why sir जब आपने थायरिस्टर फायर नहीं किया है, जब थायरिस्टर फायर नहीं किया, आउटपुट वोल्टेज नहीं मिला, आउटपुट करंट नहीं मिला, तो थायरिस्टर के क्रॉस ये वाला वोल्टेज बेचारा बचा हुआ है, ये वाला वोल्टेज बचा हुआ है, क्लियर ना। तो ये वाला वोल्टेज थायरिस्टर के क्रॉस वो अपीयर होगा, और वो भी किस डायरेक्शन में सर, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में सर, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो उस कर्व को भी दिखाना पड़ेगा, इतना दूर, इतना दूर तो थायरिस्टर के क्रॉस वोल्टेज रहेगा, रहेगा कि नहीं? नो। अब मैं बात करूं, जब ये फायर हो गया, जब ये कंडक्ट किया, गेट से फायर किया तो ये कंडक्ट करने लगा, तो जब कंडक्ट करने लगा तो थायरिस्टर के अक्रॉस कोई वोल्टेज बचेगा क्या? ये तो कैसे एज ए स्विच काम करता है, as a switch short circuit, यहाँ कोई ड्रॉप होगा नहीं, यहाँ तो ड्रॉप जीरो, सारा ड्रॉप अब इधर मिलेगा, क्लियर ना। तो ये भी चीज है। तो जब ये फायर हो गया तो इसके अक्रॉस वोल्टेज कुछ भी नहीं होगा, वो उतना ही वोल्टेज होगा जितना कि शॉर्ट सर्किट वोल्टेज होता है, वो उतना ही वोल्टेज होगा जितना कि शॉर्ट सर्किट वोल्टेज होता है, इतना ही वोल्टेज होगा जितना कि शॉर्ट सर्किट वोल्टेज होता है। यहाँ पे क्या होगा जी, एक सेकेंड, शॉर्ट सर्किट वोल्टेज होता है। नाउ रिवर्स डायरेक्शन में उसके अक्रॉस वोल्टेज तो अपीयर हो जाएगा ना, ओपन रिवर्स डायरेक्शन में वोल्टेज अपीयर हो जाएगा ना, यस सर, रिवर्स में यही वाला वोल्टेज अपीयर हो जाएगा। कौन वाला सर? यहाँ कलर दे दीजिए ना, थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। ये कलर है, इतना सारा कलर है सर अपने पास, डोंट वरी, इतना सारा कलर है। ये वाला वोल्टेज अपीयर हो जाएगा सर। कौन वाला वोल्टेज? ये वाला वोल्टेज अपीयर हो जाएगा, यही वाला वोल्टेज अपीयर हो जाएगा। कहाँ? नीचे में। पहला कर्व है, इसीलिए जानकारी बेहतर तरीके से मिलना चाहिए आपको, जानकारी पूरी बेहतर तरीके से मिलना चाहिए। ओके, नाउ अब सर फिर, फिर सर थोड़ा सा जब तक फिर दोबारा से जब तक वो तो थायरिस्टर ऑफ हो गया, रिवर्स डायरेक्शन में गया थायरिस्टर, क्या हो गया सर? नेचुरल कम्यूटेशन हो गया तो ऑफ हो गया। अब फिर जब तक फायर नहीं करेंगे ये तब तक रखेगा वोल्टेज अपने अक्रॉस, जब तक फायर नहीं करेंगे तब तक रखेगा अपने अक्रॉस वोल्टेज। ये रख लिया, ये क्या किया जी, रख लिया, जैसे यहाँ वैसे वहाँ, जैसे वहाँ वैसे वहाँ रख लिया। और फिर कंडक्ट करेगा क्या? फिर कंडक्ट करेगा, जब कंडक्ट करेगा तो वोल्टेज होगा उसके क्रॉस? बिल्कुल नहीं होगा सर, बिल्कुल नहीं होगा। ओके, सो 2 पाई 3 पाई पाई, है ना, चलेगा का मामला? बोलिए, एकदम क्रिस्टल क्लियर है कि नहीं कर्व? कभी भूल सकते हैं? अब देखिए, अब एक वर्ड यहाँ पे आएगा पी आई वी, कई बार क्वेश्चन भी आता है भी इन बिहार के अंदर, अदरवाइज वी होता है। ओके, पी आई वी क्या होता है समझिए, है ना। सो रिवर्स डायरेक्शन में किसी थायरिस्टर पे स्ट्राइक किया गया वोल्टेज कहलाता है peak inverse voltage, returning voltage. किसी थायरिस्टर के क्रॉस या किसी डायोड में भी होता है ऐसा, जो जो वोल्टेज आपने दिया कंडक्ट किया तो ठीक है, लेकिन रिवर्स डायरेक्शन में कितना मैक्सिमम वोल्टेज स्ट्राइक कर रहा है इस पे, तो वीएम इसमें मैक्सिमम ये वाला वोल्टेज तो करेगा ना स्ट्राइक, इतना वीएम, वीएम इतना तो करेगा रिवर्स डायरेक्शन में इस पे स्ट्राइक ना। तो थायरिस्टर के यहाँ पे पी आई वी भी, इसी को बोला जाता है वी, ये वोल्टेज कौन है, वीएम। ओके, तो वीएम यहाँ से यहाँ वाला वोल्टेज है वीएम, और ये क्या है जी, P I V, P I V इसको बोले अगर तो peak inverse voltage, peak inverse voltage जो होता है रिटर्निंग में जो रिवर्स डायरेक्शन से वोल्टेज बोल दिया जाता है, तो पी आई वी कितना वोल्ट हो गया सर, वीएम कितना हो गया इस थायरिस्टर के लिए, P I V half wave rectifier के लिए पी आई वी वीएम है, maximum voltage reverse returning direction में, यानी रिवर्स डायरेक्शन में इसको कितना मिला सर, कितना मिला सर, सर इसको तो मिला वीएम। कितना मिला सर? वीएम। कितना आउटपुट एक टू पाई कंप्लीट साइकिल में, ये तो पाई रहा, ये टू पाई रहा, एक कंप्लीट साइकिल में कितना आउटपुट मिला सर? एक, दूसरा आउटपुट नहीं मिल रहा, फिर एक, तो एक कंप्लीट टू पाई साइकिल में, एक कंप्लीट साइकिल में जितना पल्स आपको आउटपुट मिलता है वो उतने पल्स का रेक्टिफायर कहलाता है। Single pulse, double pulse, triple pulse, तो यहाँ कितना मिल रहा? One pulse in a complete cycle, that is a single pulse rectifier. इसको क्या बोलेंगे जी? सिंगल पल्स रेक्टिफायर नहीं, कन्वर्टर। क्या बोलेंगे जी? Single pulse converter. इसको क्या बोलते हैं? आइए, तो इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है, in two pi we get single pulse, we get single pulse. अपन क्या पाते हैं? Single pulse. So it is called, it is called single pulse converter, single pulse converter. इसको क्या बोलते हैं जी? Single pulse converter. Okay, now अगर एक कंप्लीट साइकिल में दो पाएँगे तो क्या कहेगा? Double pulse. ओके, क्या बोलते हैं सर? Double pulse converter. तीन पाएँगे तो ट्रिपल पल्स कन्वर्टर। ओके, तो ये चर्चा भी होती है। नाउ अगेन मैं बात करूँ, अगेन मैं आपसे अगर बात करूँ ना अगेन इसके रिगार्डिंग, तो अब क्या है सर, ये कैसे कंट्रोल्ड है, क्या है ये कैसे, एक तो अल्फा से, तो हमारा इसका एवरेज वैल्यू, ये जो इक्वेशन है ना, इसीलिए हम मेजरमेंट के अंदर है ना या नेटवर्क के अंदर भी इन सारी चीजों को पढ़ते हैं कि कर्व का एवरेज वैल्यू कैसे निकालते हैं, कर्व का आरएमएस वैल्यू कैसे निकालते हैं ना, ये सब कंपटीशन में बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। सो, अब ये औसत वैल्यू है, क्या ये अल्फा पे निर्भर करता है? अगर अल्फा पे निर्भर करता है तो आउटपुट वैल्यू को अल्फा के करस्पॉन्डिंग कंट्रोल किया जा सकता है। मतलब कि एक शॉर्ट में बताता हूं, हालाँकि इसको डिराइव करना पड़ेगा कि यानी जब अगर वी एवरेज वैल्यू यहाँ पे किसका, आउटपुट वोल्टेज का, वी आउटपुट वोल्टेज का, आउटपुट वोल्टेज का अगर एवरेज वैल्यू निकाला जाए तो निकलता है क्या सर, वीएम बाय टू पाई, ऐसे करके एक क्वेश्चन निकलेगा, वो देख लेंगे अपन, plus cos alpha, plus cos alpha, है ना। आई होप ऐसा ही डाटा आपको निकलेगा, वो तो मैं ड्राइव करके बताऊँगा। तो क्या है, एवरेज वैल्यू जो है अल्फा पे डिपेंड कर रहा है, अल्फा बढ़ रहा है तो एवरेज वैल्यू बढ़ेगा, अल्फा घटेगा तो एवरेज वैल्यू क्या करेगा जी, घटेगा। ओके, यानी कहीं ना कहीं अल्फा के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यू है। सॉरी, अगर कॉस अल्फा और कॉस अल्फा बढ़ा, कॉस ओवरऑल कॉस अल्फा बढ़ा तो ये वैल्यू बढ़ेगा, कॉस अल्फा घटा तो ये वैल्यू घटेगा। कि अल्फा की बात खाली किया जाए तो अल्फा बढ़ने से तो क्या होगा, ओवरऑल कॉस का वैल्यू घट जाता है ना। सो ये बात कर रहा हूं। तो अगर ये वैल्यू बढ़ा, कहीं ना कहीं कंट्रोल कर रहा है ना, सो अल्फा एक कंट्रोलिंग फैक्टर हो गया।
कंट्रोलिंग फैक्टर हो गया ना जी। सो आउटपुट वोल्टेज को कंट्रोल किया जा सकता है, वेरी किया जा सकता है। तो यही तो मैं कह रहा था आपसे जो थायरिस्टर करवाया था। आइए सर ये चीज भी अभी गया नहीं है। हमने क्या बोला कि जब एसी को, जब एसी को वेरिएबल डीसी में आउटपुट में बदल दूं by using thyristor, fully controlled होता है, फुल्ली कंट्रोल्ड होता है। थायरिस्टर तो कन्वर्टर तो कई है, कन्वर्टर तो कई है, डायोड की मदद से कन्वर्ट कंट्रोल नहीं कर सकते, इसलिए अनकंट्रोल्ड सर्किट होता है। लेकिन थायरिस्टर की मदद से फुल्ली कंट्रोल किया जा सकता है, थायरिस्टर और डायोड की मदद से सेमी कंट्रोल किया जा सकता है, फुल्ली कंट्रोल्ड नहीं हो पाता। ओके, सो ये चर्चा तो हमने पहले क्लास में कर रखा था, तो आई होप आपको डायरेक्ट एक पता चल रहा है कि किस तरीके से चल रहे हैं। सो इसीलिए ये कंट्रोल किए जा सकते हैं, कंट्रोल किए जा सकते हैं। तो ये इनकी चर्चा जो भी होगी वो हमारे पास इक्वेशन में निकलेगा। तो हमारा जो होगा नेक्स्ट क्लास, उसमें हम देखेंगे इसका एवरेज वैल्यू वोल्टेज का क्या होता है, क्योंकि वो लिखना पड़ेगा अपने को, एवरेज वैल्यू, एवरेज करंट, है ना। फिर आपका इनपुट इंपिडेंस क्या होता है, इसी में हम निकाल के एक बार दिखा देंगे ताकि एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए चीज़ें आपके लिए। ओके, तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी बिल्कुल सही रही होगी आपके लिए, कॉन्सेप्ट बिल्कुल समझ में आया होगा। फिर भी कोई दिक्कत रहे तो ज़रूर आप लोग टेलीग्राम करें, कॉन्टैक्ट नंबर ऑलरेडी दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट करें। ओके, और अ, मैं एक बात और बताऊं आप लोगों से कि इसके नेक्स्ट वाले में हम एक्सप्रेशन डेराइव करेंगे और कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूटफुल हो उस तरीके से इसको आप लोग के पास पहुँचाया जाए। ओके, इस लेक्चर में इतना ही। Bye bye, take care, best of your luck.